हाई गाईज आप सबों के बीच एक बहतरीन टॉपिक के शाथ उपस्तित हुआ हूँ और आज का टॉपिक है परमुक राज्यों का गठन जी हाँ स्वतंतरता प्राप्ति के बाद भारत में कई राज्यों का गठन हुआ और उसमें कौन से राज पहले गठित किये गए और और इख्षाओं में इस प्रकार के प्रस्न कई बार पुछे जाते हैं तो इन राज्यों के गठन में जो सबसे पहला नाम आता है वो आता है आंदर प्रदेश का इसका गठन एक अक्टोबर उनई सो तिरे पनिशिवी को हुआ था और भासाई आधार पर गठन होने वाला ये पहला राज्य था उसके बाद नाम आता है महराष्ट और गुजरात का जब महराष्ट और गुजरात की बात करे तो ये अलग होने से पहले दोनों एक ही साथ था और अलग होने के बाद दोनों का गठन हुआ एक मई उनई सो साथी सभी को महराष्ट और गुजरात का ग गठन एक दिशम्बर 1963 इसमी को हुआ। उसके बाद नाम आता है हरियाना का गठन एक नौवंबर 1966 को हुआ। एक नॉबर 1966 को हुआ उसके बाद नाम आता है हिमाचल परदेश का और हिमाचल परदेश का गठन 25 जनवरी 1971 को हुआ उसके बाद नाम आता है तीन राजे का गठन एक ही दिन हुआ और हुआ है मेघाले तिरपूरा और मनिपूर इन तीनों राजे का गठन एक ही दिन हुआ और हुआ है 21 जनवरी 1972 को तो मेगाले तिरपुरा और मनिपूर तीनु का गठन एक ही दिन हुआ और हुआ है 21 जनवरी 1972 इस भी को आईए देखते हैं आब आगे उसके बाद नाम आता है सिक्किम का गठन 26 अपरेल 1975 को हुआ फिर उसके बाद है मिजोरम और अरुनाचल पर्देश का भी गठन एक ही दिन हुआ और हुआ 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 बीस जनवरी 1987 इस भी को हुआ उसके बाद नाम आता है गोवा का जिसका गठन 30 मैं 1987 को हुआ गोवा का गठन 30 मैं 1987 को हुआ उसके बाद नाम आता है 36 गठन और 36 गठन एक नौमबर 2000 इस भी को हुआ इसमें एक शीज और है कॉमन कि 36 गठ उत्रा खंड और जहार खंड ये तीनो राज्यों का गठन बर्ष 2000 इस भी में हुआ जिसमें 36 गट का सबसे पहला 1 नौमबर 2000 सिवी को फिर है उतराखंड का 9 नौमबर 2000 सिवी को और उसके बाद है जारखंड का 15 नौमबर 2000 सिवी को इसका गठन हुआ